जियो के फोन में नेटवाक आना हो गया है बंद, यूजर बहुत जादा परेशान हो रहे हैं तो क्या है पूरा मामला आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ देव कुमार और आप देख रहे हैं RD Time सुबा सुबा से धिरे धिरे ये कंप्लेंट्स आने लगी थी कि जियो फोन में नेटवर्क नहीं आ रहा है पहले भुपाल से, इंदौर से, ऐसा करके MP से बहुत सारी ट्विटर पे एकाउंट पे पोस्ट हुआ था कि जियो में नेटवर्क नहीं आ रहा है, इसके बाद यही प्रॉब्लम 36 गड़ में भी आई और धीरे धीरे नेटवर्क जो है वो शटडाउन होते गया, जियो ने अभी तक कोई भी ऑफिशियल कंफर्मिशन नहीं किया है लेकिन बताया जा रहा है कि सर्वर डाउन होने के कारण ही ये प्रॉब्लम आ रही है कुछ जगा पर ये भी खबरे आई है, जियो के नेटवर्क पर ओवर्लोड होने के कारण भी ये समस्या बताई जा रही है ये प्रॉब्लम कब तक रहने वाली है, इस पर अभी कोई भी ऑफिशियल डिटेल्स नहीं आई है लेकिन जियो लगातार कोशिश कर रहा है कि वो अपने नेटवर्क को बहतर बना सके तो मैं आप सब लोगों से कहना चाहता हूँ कि हो सकता है ये प्रॉब्लम आपको 6-7 घंटे तक देखनी पड़ सकती है तो अगर किसी के जियो फोन में नेटवर्क नहीं आ रहा है ये जियो का फोन नहीं लग रहा है तो आप समझ जाएगा कि सेम प्रॉब्लम वहाँ पर चल रही है ट्वीटर पर लोग तरह तरह के सवाल पूछना है और लोगों को लग रहा है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि सिर्फ उनका बस नेटवर्क बंद हुआ है तो ऐसा बिलकुल भी नहीं है मैंसे उम्मीद की जा रहे है कि शायद ये प्रॉब्लम केवल मध्यपदेश और 36 गर तक ही सीमित रहेगे उससे पहले ही उसे रिकवर कर लिया जाएगा लेकिन अगर रिकवर नहीं होता है तो ये 24 घंटे जियो यूजर्स के लिए बहुत जादा भारी पढ़ने वाले है अगर आपने चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो कर लीजेगा ताकि इसी तरह के अपडेट्स आपको यहाँ पर मिलते रहे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद